हेलो फ्रेंद्स वेल्कम बेक टू माई चैनल केसर क्रियसान आज वापिस मैं आपके लिए एक नया वीडियो लेकिया हूँ और आज की वीडियो में आपको एक छोटी सी प्यारी सी डेली उसमें काम आने वाली सोपिंग बेक बनाना सिखाने वाली हूँ जिसमें थ्री पोके चलो हम स्टार्ट करते कि उसकी कटिंग और स्टीजिंग हमें कैसे करने हैं तो यह छोटी सी बेक बनाने के लिए हमें में फेबरिक के दो पिस लेने हैं तो जिसका मेजरमेंट हमें लेना है सत्रा बाई नाइन सत्रा बाई नाइन के में फेबरिक के दो पिस दो पिस लाइनिंग के और में फेबरिक में हमें एसे बुकरम को चिपका के तयार रखना है तो एसे हमें 2 पीश 17 by 9 के में फेबरीक के और 2 पीश हमें लाइनिंग के लेने हैं और एक हमें एसे जिप लेनी हैं जिसके आगे मैंने एक छोटा सा कोटन का एसे कपड़े का पीश लगा के रखा है और दो हमें उसके हेंडल चाहिए तो हेंडल मैंने थ्री इंच उसकी चोड़ाई ली थी और तेरा इंच थ्री बाए तेरा का है तो उसको मैंने फोल करके दोनों साइड एक एक सिलाई लगा के रेडी करके रखे है तो अभी ये वाला जो पीस है मैंने में फेबरिक का उस पे मैंने ये बुक्रम चिपका के रखा है तो उसके ऊपर हम ये वाला लाइनिंग रखेंगे लाइनिंग रखने के बाद हमें यहां से इतना पाट ओपन रखना आहे और बाकी हमें बाकी की साइड में हमें सिलाई लगाने के बाद इतना पाट ओपन रखेंगे और फिर यहां से उसको पल्टी करेंगे तो पल्टी करने के बाद यह वाला पीस मैंने तयार करके रखा है पल्टी करके और फिर जो ओपन पाट था वहां पे सिलाई लगाईए तो ऐसे हमें यह वाला पीस भी रेडी करन तो यह देखो मैंने इतना पाट ओपन रखा और बाकी की साइट में मैंने सिलाई लगा दी अब हम उसके जो कोने है उसको ऐसे कट कर देंगे विचारो कोनो कट करने के बाद हमें यहां से यह पूरा पीस पल्टी करना है इस तरह से हमें पूरा पीस पल्टी करके उसके कोनो को अच्छे से बार निकालने उसके कोने बार निकालने के लिए ऐसे सेप्टी पिन की हेल्प से आप ऐसे करते हुए आप बार निकालके पूरे चारो साइठ के कोने बार निकालके फिर उसके उपर प्रेस लगाएंगे और जो अपन पाटे हुए उसको हम पेक करेंगे तो वह मैं पेक करके आपको दिखाती है तो ये देखो हुदू, मैंने सेम प्रोसेस से दोनों पीस जोइंट करके, पल्टी करके यहाँ पे शिलाई भी लगा दी तो ये हमारे दोनों पीस रेडि हो गए सेम टू सेम, अब हमें क्या करना है यहाँ पे हैंदल लगाना है तो उसको निशान लगाएंगे तो पहले उसका हम सेंटर पॉइंट निकालेंगे तो जितना है उसका हमें सेंटर पॉइंट निकालना तो यहाँ पे उसका सेंटर पॉइंट आ रहा है सेंटर पॉइंट से हमें दोनों साइड टू टू इंच पे दो दो इंच पे निशान करन यह वाली साइड पे और यह वाली साइड पे एसे ही सेम यहां पे और यह वाली साइड पे एसे दोनों साइड में एसे ही तो हम यहां पे थोड़ा सा यहां मोडेंगे और यहां पे मोड के यहां पे हैंडल यह वाली साइड पे और एक हैंडल यह वाली साइड पे एक हैंडल लगाएंगे तो ये वाला handle में लगा के आपको दिखाती हूँ तो ये देखो मैंने middle से 2-2 inch पे ऐसे handle लगा दिये तो ये दोनों piece पे ऐसे मैंने handle लगा दिये अब हमें क्या करना है handle लगने के बाद जैसे ये एक बे गए वेसे हमें ऐसे fold करना है ये वाले piece को ऐसे fold करेंगे और ये वाले piece को भी यहां से ऐसे fold करेंगे और अब ये जो handle बिना का piece है वो दोनो piece को एक दुसरे के उपर ऐसे रखेंगे तो ये हुआ ऐसे करते हुए हम दोनो piece को फिर हम जो ये बीच वाले पीस है दो उसको पकड़ेंगे और यहां पे रखेंगे अब ये वाले दो पीस है एक दुस्क्रे के उपर रखते हुए अंदर की साइट सीधा और ये यहां से हमें मिडल पॉइंट निकलना है पहले तो यहां उसका मिडल पॉइंट आ रहा है और मिडल पॉइंट से दोनो साइट दो दो इंच दो इंच इस साइट पे निशान करेंगे और दो इंच इस साइट पे निशान करेंगे एसे निशान करते हुए यहां निचे से साड़े चार पे एसे साड़े चार और यहां से भी स सिलल लगा निए Cory canada the यहां पे एकदम पकी universal लगा निए दोनों पीस पे तो वह मैं सिलल लगा के आपको दिखाती हूं कि तो यह दिखो मैने यहां पे ऐसे जो स्क्वेर बनाए था बॉक्स उस पर सिलल लगा दिएएब अब हमें क्या करना है यह सिलाई लग गई फिर वह इसके उपर एसे रखेंगे और यह वाला ऐसे अंदर से तो यह अभी जो हैंडल वाला भाग है उस पर हम जीप लगाएंगे तो ऐसे हम अंदर से यहां से थोड़ा बार रखेंगे यह वाला पार्ट और एसे हम जीप लगा तो यह देखो मैंने हैंडल वाला जो पाट था उसमें दोनों साइड यहां से जीप अटेच की अभी यह वाले दो दो पाट को हम साथ में जोइट करेंगे तो यह जीप को हम अंदर की साइड ले जाएंगे और अब हम यह वाले दो पाट में एकदम अच्छे से जमाएंगे और यहां से सिलाई लगाएंगे और यहां पे भी ऐसे हम अच्छे से पकड़ेंगे और यहां से सिलाई लगाएंगे इसे दोनों पाट में अलग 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 यहां पे यहां पे ऐसे हम चार सिलाई लगाएं तो वो मैं सिला ही लगा के आपको फिनिसिंग के साथ दिखाती हूं के रेडी कैसे लग रही है ये बेग तो ये देखो मैंने ये side भी पेक कर दी ये वाली 1, 2 और 3 चार और यहाँ पे थोड़ी सिला ही लगा दी तो ये zip हमारी बार न जाए और ये हमारा 3 pocket 1 ये 2 और ये छोटा सा बीच में pocket मिल रहा है तो ये 3 pocket और ये zip बंद करेंगे तो ये हमारा पेक हो गया और ये हमारी side side ये back side ये back side और ये back side तो ये हमारी छोटी सी shopping bag ready हो गई हम इसमें देखो ये से purse भी रख सकते है एक pocket में mobile और ये बीच में जो छोटा सा pocket है उसमें हम चावी भी रख सकते है तो ये हमारी छोटी सी cute सी waste fabric में से बेग ready हो गई आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा कोमेट करके जरूर बताना वापिस मिलते हैं ने वीडियो के साथ तब तक के लिए thank you for watching my video धन्यवाद